namaste. आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं और आज हम देखने वाले हैं कि आपके पार्टनर अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं और उनका AGLA KADAM क्या होने वाला है आपके लिए। ओके, यहाँ पर मैं दो पाइल रखे हैं, ये है पाइल नंबर वन और ये है पाइल नंबर टू। ओके, तो इसमें से आपको एक पाइल सिलेक्ट करना है और अपनी रीडिंग पर जाकर अपनी रीडिंग देखनी है। Okay, pile number one amethyst. Okay, क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर आपके लिए? ये गाइडेंस है, ये हम आखिर में देखेंगे। सबसे पहला कार्ड है डेथ, यहाँ पर है four of pentacles, the magician, यहाँ पर है wheel of fortune, the hermit, the hierophant, यहाँ पर है eight of pentacles, the burning tower और यहाँ पर है the lovers. I hope आपको सारे cards दिख रहे हो। सबसे पहला कार्ड है डेथ। देखो, ये पर्सन स्टार्ट तो करना चाहते हैं, इस रिलेशन में आगे तो बढ़ना चाहते हैं। डेफिनेटली आप दोनों का बहुत ही बुरी तरह से ब्रेकअप हो चुका है, आप बिल्कुल भी कांटेक्ट में नहीं हो। यहाँ पर the tower है, बहुत ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन रही होगी। इस इंसान को भी ये दर्द अब महसूस हो रहा है, ये इंसान भी मे बी आपको इस इंसान ने जो दर्द दिया, अब ये इंसान उस दर्द को महसूस कर पा रहा है और अपने आप को हील करने की पूरी कोशिश कर रहा है। लेकिन यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बिगड़ी हुई हैं और वो जो बिगड़ी हुई चीज़ें हैं उनको संवारने में अभी थोड़ा वक्त लगेगा। जबकि इंसान चाहते हैं आपके साथ नई शुरुआत करना, यहाँ पर डेथ है, सबसे पहला कार्ड आया है डेथ। आपके बिना रह नहीं पाते हैं, चाहते हैं इस अंधेरे का एक नया उजाला हो, चाहते हैं ये जो कुछ भी परेशानी चल रही है आप दोनों के बीच में, आप दोनों उसमें से निकल जाओ। यहाँ पर है फोर ऑफ पेंटाकल्स। ये इंसान ऐसे है जो अपना जो भी दर्द हो या खुशी हो वो जल्दी से जल्दी एक्सप्रेस नहीं करते किसी के साथ, ये अपने दिल के बात बोल नहीं पाते। और यहाँ पर भी इनका यही प्रॉब्लम हो रहा है, जो कुछ भी आपके लिए फील करते हैं बस उसे दिल में ही रखते हैं, वो आपसे शेयर नहीं कर पाते। ये इंसान ऐसा है जो बहुत दिमाग से सोचता है, जितना ज़्यादा दिल से सोचता है उससे कई ज़्यादा दिमाग से भी सोचता है। ऐसा नहीं कि इंसान इमोशनल नहीं है, इमोशनल है। यहाँ पर राशि है टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई, वृश्चिक राशि पावरफुल है यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर जो कुछ भी इंसान आपके लिए फील करता है तो बोल तो पाता नहीं है। द हर्मिट यहाँ पर आया है। जो भी गलतियाँ हुई इस इंसान से, सोच रहे हैं, बहुत बारीकी से सोच रहे हैं अपनी गलतियों के ऊपर। और ये इंसान आपको बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ये इंसान चालाक है, दिमाग से सोचता है, लेकिन उतना ही प्यार भी आपसे करता है। दी लवर्स भी है यहाँ पर और द बर्निंग टावर। आपने बहुत सपने देखे थे, बहुत ज़्यादा सपने सजाए थे इस इंसान के साथ। जो कुछ भी आपने सोचा था सब कुछ उससे उल्टा हो गया। द टावर ने सब कुछ बदल दिया, चेंज कर दिया। या ऐसा भी हो सकता है कि अभी ये इंसान किसी कार्मिक के साथ रिलेशन में है, अभी ये इंसान उस दर्द को महसूस कर पा रहा है। हो सकता है जो दर्द आपको दिया उस दर्द को अब ये इंसान फेस कर रहा है, क्योंकि ये इंसान बहुत पेनफुल सिचुएशन में है। इस इंसान के पास दो ऑप्शन है, द हायरोफेंट भी है यहाँ पर, द लवर्स है, यहाँ पर थर्ड पार्टी डेफिनेटली है। अब ये इंसान आपके लिए कुछ एफर्ट करना चाहते हैं, देख रहे हो ना, यहाँ पर एट ऑफ पेंटाकल्स भी है, द टावर है। कहीं ना कहीं मन में डर है कि सब कुछ खत्म हो चुका है, कहीं ना कहीं आपके लिए कुछ करने की चाहत है मन में इस इंसान के। और द लवर्स, प्यार तो है ही, लेकिन ये इंसान उस प्यार को हैंडल नहीं कर पाया, ये इंसान आपको कभी समझ ही नहीं पाया, आपके दर्द को समझ नहीं पाया था पास्ट में, लेकिन अब इस इंसान को वो दर्द महसूस हो रहा है। अब इस इंसान को कहीं ना कहीं ये समझ में आ रहा है कि भगवान ने ही हम दोनों को मिलाया था। ये इंसान आपके कनेक्शन को डिवाइन कनेक्शन मानता है। हायरोफेंट, यहाँ पर कुछ लोग शादीशुदा हो सकते हैं या ये इंसान शादीशुदा हो सकता है, इसलिए इस इंसान के पास दो दो ऑप्शन है, आप और इसका जो पार्टनर है वो। ओके, तो ये इंसान सिलेक्ट नहीं कर पा रहा है, ये इंसान कुछ डिसीजन नहीं दे पा रहा है आपको। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस इंसान ने ना किसी और के लिए आपको हर्ट कर दिया है, कोई भी हो सकता है।
फ्रेंड भी हो सकते हैं। किसी और की बातों में आकर आपसे दूरियां बना ली, ऐसा भी हो सकता है। अभी तक ये इंसान अपनी गलतियों को मानने के लिए तैयार ही नहीं था। जो कुछ भी इस इंसान ने गलतियां की, जो कुछ भी इस इंसान ने आपको हर्ट किया, ये इंसान खुद मानने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन हो जाएगा, क्योंकि इंसान खुद आपकी तरफ अब आना चाहता है। ये अपनी गलतियों को भी मानेगा, आपको सॉरी भी बोलेगा, क्योंकि इस इंसान को ये रियलाइज़ हो चुका है कि इसकी गलतियां हैं, अब ये अपनी गलतियों पर सोच रहा है। और इंसान वैसे भी मुझे थोड़े इनमेच्योर लग रहे हैं। मे बी आप दोनों में एज गैप हो सकता है। ये इंसान समझ नहीं पाता है आपकी feelings, ये इंसान समझ नहीं पाता है कि अब आगे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो अब ये इंसान सोचने की कोशिश कर रहा है। अब इस इंसान को डर भी लग रहा है आपको खोने का, लेकिन पेनफुल सिचुएशन यहाँ पर है। आप दोनों भी बहुत ही बुरी हालत में मुझे दिख रहे हो और ये इंसान तो अपने आप को हील करने की पूरी कोशिश कर रहा है, आपको बहुत मिस कर रहा है। दी लवर्स है यहाँ पर और एट ऑफ पेंटाकल्स भी है। चाहता है आपके लिए कुछ करना, लेकिन इस इंसान को ऐसा लग रहा है कि मैं चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। ऐसी सिचुएशन है शायद कि इंसान चाहता तो है आपके लिए कुछ करना, लेकिन कर नहीं पा रहा है। इमोशनली भी ये इंसान इनमैच्योर लग रहे हैं मुझे। बहुत ज़्यादा आपने प्यार किया, आपने इस इंसान को सब कुछ दिया, लेकिन इस इंसान ने उस वक्त आपकी कदर नहीं की और इस इंसान को लगता है कि इस इंसान ने आपको खो दिया है। इस इंसान को अब डर लग रहा है, इस इंसान को अब सब कुछ करना चाहते हैं आपके लिए, अब चाहते हैं ये आपको वापस पाना, लेकिन इस इंसान को कहीं ना कहीं ये डर भी है कि इस इंसान ने आपको खो दिया है, क्योंकि यहाँ पर है दी टावर। नाइन्टी परसेंट लोगों के लिए यहाँ पर थर्ड पार्टी है। टेन परसेंट लोगों के लिए कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, परिवार का किसी भी बात का प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ है जो आप दोनों को एक नहीं होने दे रही है। हम द टावर को क्लैरिफाई करते हैं, यहाँ पर द टावर क्यों है, ओके। देखो जजमेंट यहाँ पर रिवर्स आया है। ये इंसान आपको कुछ डिसीजन नहीं दे रहा था, आप बहुत डिसीजन मांग रहे थे, लेकिन ये इंसान आपको डिसीजन नहीं दे रहा था। कुछ तो इनजस्टिस हुआ है। जजमेंट यहाँ पर रिवर्स आया है। मे बी आप कमिटमेंट मांग रहे थे, लेकिन ये इंसान आपको कमिटमेंट देने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था। आप कुछ डिसीजन चाहते थे इस इंसान की तरफ से, स्ट्रॉन्ग डिसीजन चाहते थे, लेकिन ये इंसान आपको कोई डिसीजन देने के लिए तैयार नहीं था, इसलिए यहाँ पर द टावर है। वो कोई भी डिसीजन हो सकता है, आप किसी भी बारे में बोल सकते हो कि मुझे ऐसा चाहिए वैसा चाहिए, तो इस इंसान ने आपको कोई डिसीजन दिया ही नहीं, आपको हमेशा कन्फ्यूजन में रखा। यहाँ पर आया है जजमेंट रिवर्स, इस वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गए और द टावर मोड यहाँ पर आया है। और देखते हैं हम, और यहाँ पर देखो क्वीन ऑफ सोर्ड्स भी है। हमेशा गुस्सा करना, झगड़े के मूड में रहना, छोटी छोटी बातों पर नाराज़ होना, गुस्सा करना, इस बात की भी, इस बात का भी इफेक्ट हुआ है, इसलिए यहाँ पर द टावर का मोड़ आया है। यहाँ पर देखो सिक्स ऑफ सोर्ड्स है। ये इंसान हो सकता है बहुत लोगों के लिए कि आपको बिन बताए इंसान आपकी ज़िंदगी से चला गया।
इस इंसान ने कुछ क्लियर भी नहीं किया। मैंने जैसे कि बोला कि इस इंसान ने कुछ डिसीजन दिया ही नहीं आपको। और यहाँ पर है सिक्स ऑफ सोर्ड्स। कुछ डिसीजन दिए बिना, कुछ क्लियरिटी दिए बिना ये इंसान आपकी ज़िंदगी से चला गया। इस इंसान ने आपसे बात करना बंद कर दिया और आप बहुत चकित रह गए। आपको बहुत ज़्यादा, आपको ऐसा लगा कि ये क्या हो गया, कुछ बताया भी नहीं कि इसे प्रॉब्लम क्या है। मे बी अगर ये इंसान अपने प्रॉब्लम आपसे शेयर करता कि इस इंसान को क्या प्रॉब्लम है, तो शायद उस प्रॉब्लम के ऊपर कुछ सोल्यूशन भी निकलता। लेकिन ये इंसान बिना बताए चला गया। मे बी आपको ब्लॉक कर दिया, आपसे बात करना अचानक से बंद कर दिया, ऐसा सब कुछ यहाँ पर हुआ है। और लॉन्ग डिस्टेंस relationship में हो सकते हो आप, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अभी अभी इंसान कहीं और शिफ्ट हो गए और आप में डिस्टेंस आ गया, ये इंसान ने बात करना बंद कर दिया अचानक से, बहुत परेशान हो गए आप, लेकिन इस इंसान ने कोई डिसीजन नहीं दिया आपको, कुछ क्लैरिटी नहीं दी और सब कुछ ख़त्म हो गया। ऐसा भी इस इंसान को लग रहा है या आपको लग रहा है। तो ये इंसान खुद आपको छोड़कर गया है और वो भी कुछ क्लैरिटी दिए बिना, कुछ डिसीजन दिए बिना, बिल्कुल कुछ बताए नहीं और चले गए। तो ये सदमा आपको लग गया कि ऐसा क्या हो गया, ऐसा मैंने कौन सा गुनाह कर दिया कि इंसान कुछ बिना बताए मुझे ब्लॉक कर दिया या कुछ बोले बिना इंसान मेरी ज़िंदगी से चला गया। ऐसा आपको लग रहा है। बहुत ज़्यादा यहाँ पर सदमा आपको मिला है। भी सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा भी कुछ हो सकता है, लेकिन अचानक से चीज़ें बदलती गई और यहाँ पर आया है द टावर। ओके, इतना प्यार होने के बावजूद भी इस इंसान ने आपको हमेशा कंफ्यूजन में रखा और ये इंसान आपकी ज़िंदगी से चला गया। क्यों है यहाँ पर द हायरोफेंट? यहाँ पर आया है स्ट्रेंथ रिवर्स और यहाँ पर आया है क्वीन ऑफ कप्स। देखो, ये इंसान आपसे प्यार बहुत करता है, लेकिन इस इंसान के अंदर हिम्मत भी नहीं है। मे भी कुछ ऐसे प्रॉब्लम हो सकते हैं आपके परिवार वालों के या इस इंसान के परिवार वालों के कि इंसान बिल्कुल हिम्मत नहीं है इस इंसान में कि अपने परिवार से आपके बारे में बात करे या आपको अपने घर पर लेके जाए या किसी से मिलवाए, बिल्कुल हिम्मत नहीं है। जबकि ये इंसान आपसे प्यार करता है और अपने इमोशंस छुपाता है। ये इंसान कुछ बातें ऐसी है जो आपसे छुपाता है। मे बी ये इंसान जो आपके लिए कमिटमेंट नहीं दे पा रहा, इसके पीछे बहुत बड़ा ये रीज़न हो सकता है कि इस इंसान में बिल्कुल हिम्मत नहीं है अपने परिवार से लड़ने की आपके लिए। ओके, तो स्ट्रेंथ की कमी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। इस वजह से इस इंसान के पास दो दो ऑप्शन है, मे बी इनका परिवार और एक आप। तो देखो, अगर यहाँ पर थर्ड पार्टी है तो वो थर्ड पार्टी इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि उस थर्ड पार्टी ने इस इंसान को अपने कब्जे में कर लिया है, उस थर्ड पार्टी ने इस इंसान को अपने कंट्रोल में कर लिया है और इस इंसान में इतनी हिम्मत ही नहीं कि इंसान आपकी तरफ बढ़े। लेकिन ये इंसान प्यार आपसे करता है। यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स है और कुछ बातें इस इंसान ने छुपाई है आपसे। हम क्वीन ऑफ कप्स को क्लैरिफाई करते हैं, इंसान क्या छुपा रहा है आपसे।
देख रहे हो क्या छुपा रहा है ये इंसान? थ्री ऑफ कप्स। इस इंसान के ज़िंदगी में कोई और भी है, थर्ड पार्टी यहाँ पर डेफिनेटली है और ये इंसान उस बात को आपसे छुपा रहा है। ये इंसान किसी और के साथ relationship में शायद अभी भी है या पास्ट में था और ये इंसान उस बात को आपसे छुपा रहा है। तो कोई भी थर्ड पार्टी है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो आपके फ्रेंड सर्कल में ही है। ये भी यहाँ पर बात क्लियर हो रही है कि या आपके कोई फ्रेंड या इस इंसान के कोई फ्रेंड हो सकती है जो यहाँ पर थर्ड पार्टी बनकर बैठी है और इस इंसान को अट्रैक्शन था, इस इंसान को उसके साथ वक्त बिताना अच्छा लगता था। मे बी आप दोनों के बीच में जो दूरियाँ आ गई, जो तनाव बढ़ते चले गए, हो सकता है कि यही वजह है कि यह इंसान किसी और के नज़दीक जाता रहा, किसी और के साथ वक्त बिताता रहा और ये इंसान उस बात को आपसे बहुत छुपा रहा है। इस इंसान को बिल्कुल नहीं लगता कि वो बात आपको पता चले, ओके। या ऐसा भी हो सकता है कि जब ये इंसान आपसे दूर चले गए तब जाके इस इंसान के ज़िंदगी में कोई और आया और ये इस दर्द को भुलाने के लिए इस इंसान ने उससे बात करना शुरू कर दिया। ये तब हुआ जब आप दोनों में डिस्टेंस आ गया। अपने आप को हील करने के लिए इस इंसान ने ऐसा किया। जब ये इंसान उससे बात करता था तो ये इंसान खुश रहता था। अब ये इंसान डर रहा है उस बात के लिए कि आपको जब पता चलेगा तो क्या होगा, या ऑलरेडी आपको पता चल चुका है। डेफिनेटली कुछ लोगों को इस थर्ड पार्टी के बारे में पता चल चुका है, उसके बाद बहुत ज़्यादा भूचाल आ गया है यहाँ पर। तो देखो, चाहते तो है नई शुरुआत, प्यार है आज भी, आपकी केयर है, आपसे प्यार करते हैं, इमोशंस है आपके लिए दिल में, लेकिन गलतियाँ तो बहुत की हैं। देखते हैं इस इंसान का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए, क्या होगा नेक्स्ट एक्शन इस इंसान का आपके लिए, क्या कुछ होने वाला है आगे। डेफिनेटली the hierophant यहाँ पर देखो रिवर्स आया है। अभी इंसान सोच रहा है ना दो दो ऑप्शन के बारे में, लेकिन बहुत जल्द ये जो दो दो ऑप्शन है इस इंसान के दिमाग से निकल जाएंगे। मे बी इंसान थर्ड पार्टी से निकल जाएगा और आपको कुछ डिसीजन देने वाले हैं in near future. Definitely the fulfilment, जो भी विश है कंप्लीट होने वाली है, जो भी आपकी विश है इंसान कंप्लीट करेगा। देखो इस इंसान को किसी से गाइडेंस लेने की ज़रूरत है, लेकिन ये इंसान गाइडेंस नहीं ले रहा है। मे बी आपसे गाइडेंस लेने की ज़रूरत है। जो इस इंसान ने गलतियां की है आप सब आपको बताने की ज़रूरत है। मे बी आप इस इंसान को कुछ समझाए, मे बी आप इस इंसान को कुछ सही रास्ता दिखाए, लेकिन ये इंसान आपसे शेयर नहीं करता है। ये इंसान आपसे गाइडेंस लेने की कोशिश भी नहीं करता है और ये इंसान अपना ही दिमाग चलाता रहता है और गलतियाँ करता रहता है। तो इस इंसान को ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है किसी से गाइडेंस लेने की, जो ये इंसान बिल्कुल नहीं कर रहा है, ओके, और आगे भी नहीं करेगा। लेकिन ये बात है कि ये इंसान जो दूसरा ऑप्शन है उसमें से निकल जाएगा बाहर और आपकी जो भी विश है ये इंसान कंप्लीट करने की कोशिश करेगा, आपकी तरफ ध्यान देगा, आपकी जो भी इच्छाएं हैं वो पूरी करने की कोशिश ज़रूर करेगा।
डेफिनेटली जो आपने दिया है वो रिटर्न आपको देगा। ये इंसान आपके लिए अब एक्शन लेगा। जो प्यार आपने इस इंसान को दिया था वो प्यार आपको लौटाएगा। मे बी ये इंसान आपसे माफ़ी मांगे, मे बी इस इंसान ने जो गलतियाँ की है ये इंसान कबूल करे उन गलतियों को। ओके, तो ये है इनका नेक्स्ट एक्शन आपके लिए कि बहुत जल्द ये इंसान जो थर्ड पार्टी है उसमें से निकल जाएगा और आपके पास वापस आकर आपको माफ़ी भी मांगेगा और जो प्यार आपने दिया है वो आपको लौटाएगा। आपकी करंट फीलिंग देखते हैं, आप क्या सोच रहे हो इस कनेक्शन को लेकर, इस इंसान को लेकर आपके दिल में क्या चल रहा है। देखो यहाँ पर है टू ऑफ कप्स। इमोशंस बहुत है आपके दिल में इस इंसान के लिए। आप हैंग हो गए हो, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि अब क्या किया जाए और आपकी पूरी नज़र इस इंसान के ऊपर है। आप इस इंसान की आज भी बहुत केयर करते हो, आप बहुत केयरिंग लविंग पर्सन हो, इमोशनल बहुत ज़्यादा हो। यहाँ पर है Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. Okay, आपकी पूरी नज़र इस इंसान के ऊपर है और आपको ऐसा लगता है कि बहुत जल्द इस इंसान ने वापस आना चाहिए, अपने इमोशंस ऑफर करने चाहिए। और अब आपको समझ में नहीं आ रहा है कि अब क्या किया जाए, क्योंकि इंसान अभी तक वापस आने का नाम नहीं ले रहा है। आज भी आप इस इंसान को बहुत प्यार करते हो और बहुत मिस करते हो। ये है सच्चा प्यार, आपने इस इंसान को बहुत सच्चा प्यार किया है। इमोशंस बहुत ज़्यादा है आपके दिल में इस इंसान के लिए। देखो एस ऑफ सोर्स, आप चाहते हो कि इंसान सब कुछ सच सच बोले और एक नई शुरुआत हो इस रिलेशन की। ओह my God, आप तो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन में मुझे दिख रहे हो। आपका दिल टूट गया है, इस इंसान ने आपको बहुत दर्द दिया है और अभी भी आप उस दर्द को महसूस कर पा रहे हो। आपके दिल में जैसे कि इस इंसान ने बहुत दर्द दिया है, मैं बोल नहीं सकती इतना दर्द आपको दिया है और आज भी आप उस दर्द में जी रहे हो। यहाँ पर है द डेविल. आपको बहुत ज़्यादा निगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है आपके दिमाग में, एक से ज़्यादा थॉट्स चलते ही जा रहे हैं, कंफ्यूज हो जा रहे हो आप, क्या करें क्या ना करें। आपके मन में डर है, बहुत निगेटिव थॉट्स आ रहे हैं और डर लग रहा है कि आप कहीं इस इंसान को खो ना दो, क्योंकि आपने बहुत प्यार किया है इस इंसान के, आप इस इंसान को किसी भी कीमत पर खोना नहीं चाहते हो और आपको डर लग रहा है कि ये क्या हो गया, ये इंसान कैसे वापस आएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। बहुत ज़्यादा डर लग रहा है आपको और बहुत फिजिकल अट्रैक्शन भी आजकल आप इस, आपको इस इंसान के लिए हो रहा है। इमोशनली फिजिकली आप इस इंसान को फील कर रहे हो और आपको डर है कि कहीं आप इस इंसान को खो ना दें।
क्योंकि पहले से ही आप बहुत ज़्यादा पेन में हो और अब आप चाहते हो कि जल्द से जल्द इंसान वापस आए। ओके, एडिक्शन सा हो गया है आपको इस इंसान को याद करना, इस इंसान के सपने देखना, इस इंसान को फील करना, ये सब कुछ आपके लिए एडिक्शन सा बन गया है। आपका एक भी दिन ऐसा नहीं जाता कि आपने इस इंसान को याद नहीं किया, आपका एक दिन भी ऐसा नहीं जाता कि आपने इस इंसान को फील नहीं किया। आप बहुत ज़्यादा इमोशनली और फिजिकली मिस कर रहे हो इस इंसान को। ओके, तो ये सब कुछ आपकी हालत है। अब देखते हैं आपके लिए क्या God GUIDANCE है। आप कंपैरिजन कर रहे हो दूसरों के साथ अपनी ज़िंदगी, अगर ऐसा कुछ आप कर रहे हो तो ये आपको करना नहीं है। देखो, हम जब खुद को कंपैरिजन करते हैं ना किसी और के साथ, तो हम खुद के ही इंसल्ट करते हैं। अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि मेरे सहेलियों का ये हुआ, मेरे दोस्तों के साथ ऐसा हो रहा है, मेरे साथ गलत हो रहा है, नहीं करना है कंपैरिजन। हर किसी की ज़िंदगी अलग-अलग है, आपको अपनी ज़िंदगी दूसरों के साथ कंपैरिजन नहीं करनी चाहिए। आपके अंदर की आवाज़ वो क्या कहती है, आपकी अंतरात्मा क्या कहती है, ओके? तो कोई भी डिसीजन लेने से पहले अपने अंतरात्मा की सुनो। यहाँ पर है माइंड। मैंने बोला था ना कि बहुत ज़्यादा निगेटिव थॉट्स भरे पड़े हैं आपके माइंड में, बहुत ही ज़्यादा, हद से ज़्यादा निगेटिव सोच रहे हो और यही इफेक्ट कर रहा है आपके ज़िंदगी में। आप जो सोचते हो वही तो होता है, जो सोचोगे वही पाओगे। तो अपनी सोच पर हमेशा ध्यान रखना, जो आप सोचते हो वही ज़िंदगी में होता है। और आप बहुत निगेटिव सोच रहे हो तो ये आपको चेंज करना होगा। You deserve love, you are lovable. आप बहुत ज़्यादा लवेबल हो। मैंने पहले ही बोला कि आप बहुत लविंग और बहुत केयरिंग हो और आप ये डिज़र्व करते हो। आपको प्यार मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। मौन, यहाँ पर है साईं बाबा से मौन। मौन की भाषा सीखिए, हज़ार शब्दों से भी ज़्यादा कारगर है। अगर कोई मूर्ख है आपके सामने जिसको हज़ार शब्दों में बोलकर भी नहीं समझ में आ रहा है, वो कोई भी इंसान हो सकता है, तो आपको मौन रहना होगा। नहीं बोलना है ऐसे लोगों के साथ जो समझ ही नहीं पाते आपके दिल की बात। ट्रस्ट, यहाँ पर है ट्रस्ट। उस डिवाइन पावर पर, उस सुप्रीम पावर पर ट्रस्ट रखो, सब कुछ ठीक होने वाला है। यहाँ पर है रिबिल्ड। डेफिनेटली आपको ऐसा सदमा लगा है कि आप उस दर्द से अभी भी निकल नहीं पा रहे हो। रिबिल्ड, अपने आप को रिबिल्ड करो, अपने आप को उस दर्द से उभरने की कोशिश करो। बहुत ज़्यादा आपके सीने में दर्द है, उस दर्द से निकल जाओ। विश्वास रखो भगवान के ऊपर, विश्वास रखो उस डिवाइन पावर पर। जो भी होगा आपके लिए एकदम सही होगा, परफेक्ट होगा। अपने आप को हील करो, रिबिल्ड करो। और यहाँ पर है a personal issue reach resolution. Definitely जो भी आपके पर्सनल इशू हैं इस पर कुछ ना कुछ सॉल्यूशन आने वाला है, डेफिनेटली आने वाला है। तो आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। बहुत मुझे आप लग रहे हो कि आप बहुत ही नेगेटिव सोच रहे हो, तो ये सोचना छोड़ दो। कुछ मैसेज देख लेते हैं।
इंसान मानते हैं कि इस इंसान ने कुछ झूठ बोला है आपसे, डेफिनेटली झूठ बोला है। फीलिंग स्टक, इंसान खुद को स्टक फील कर रहे हैं। I want commitment with you. बहुत लोगों को रिजल्ट होगा कि ये इंसान रियलाइजेशन हो चुका है इस इंसान को और बहुत जल्द आपको कमिटमेंट मिल सकती है। इंसान चाहते हैं आपको कमिटमेंट देना। ओके, तो खुश हो जाओ, नेगेटिव सोचना बंद कर दो। Just being near you heal me. ये पर्सन बोल रहे कि मेरे साथ रहो, तुम मुझे हील करते हो। डेफिनेटली ये पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं। फेवरेट सॉन्ग, आपका कोई फेवरेट सॉन्ग है जो ये इंसान सुनते जा रहे हैं। I can't keep running from my feelings. ये इंसान अपने feelings से भाग नहीं पा रहे हैं और वो feelings है प्यार वाली, जो आप जो आपसे प्यार करते हैं वो feelings से ये इंसान भाग ही नहीं पाता है, चाहे जितना भागने की कोशिश करे इस इंसान को आपकी याद आती ही आती है। ओके, तो यही थे आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। Pile नंबर टू, क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर? ये God GUIDANCE है, ये हम आखिर में देखेंगे। सबसे पहला कार्ड है जजमेंट, द एम्प्रेस, यहाँ पर है the master, the hangman, the emperor. The emperor और द एम्प्रेस जोड़ी की जोड़ी आई है, आप देख रहे हो। एक तरफ घमंड है और एक तरफ खूबसूरती है, एक तरफ बस प्यार ही प्यार है इस रिलेशन में और एक तरफ ईगो है, इगोस्टिक पर्सन है। द फूल, रिस्क लेना चाहते हैं, नई शुरुआत करना चाहते हैं। यहाँ पर टेम्परेंस है, बैलेंस तो चाहते हैं। दी मून, कुछ झगड़े हुए हैं आप दोनों में। और यहाँ पर है द डेविल, अट्रैक्शन भी गजब का हो रहा है इस इंसान को आपके लिए। फिजिकली बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं आपको। ये इंसान आपको फील करते हैं, आपको इमेजिन करते हैं। इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप इनके साथ हो, ऐसा ये इंसान फील करते हैं। इतना करीब इंसान आपको पाते हैं जब भी आपके बारे में सोचते हैं। सबसे पहला कार्ड है तो जजमेंट। ये इंसान कुछ डिसीजन आपको दे सकता है। सबसे पहली बात बोलूँ कि इंसान को आपकी खूबसूरती और आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है।
देख रहे हो द डेविल और द एम्प्रेस. मे बी ये इंसान आपके खूबसूरती को देखकर इस relationship में आया था। बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन इस इंसान को, हद से ज़्यादा अट्रैक्शन है आपके लिए। ये इंसान के लिए आप जैसे कि एडिक्शन बन गए हो, आपको याद करना, आपको फील करना। ये इंसान बहुत इमेजिन करते हैं आपको कि आप इनके साथ हो, आप इनके करीब हो। आपकी ब्यूटी को बहुत मिस करते हैं। आपकी खूबसूरती ने इस इंसान के दिल में घर कर लिया है। बहुत ज़्यादा मिस करते हैं आपको। द फुल है यहाँ पर, एक नई शुरुआत चाहते हैं। कोई निगेटिव थॉट्स भरे पड़े इस इंसान के दिमाग में, द डेविल. कोई ऐसा डर जो शायद इस ये इंसान खुद नहीं जानता कि इसे क्या डर लगता है, पता नहीं चलता कि मैं इतना डरता क्यों हूँ, लेकिन इंसान डरता है, रिस्क लगती है इस इंसान को आपके साथ रिलेशन में आगे बढ़ना, लेकिन फिर भी ये इंसान उस रिस्क को उठाना चाहते हैं। अब ये इंसान चाहते हैं आपको कुछ डिसीजन देना, यहाँ पर जजमेंट है, कुछ डिसीजन होगा और वो आपके फेवर में होगा। द हैंगमैन बहुत स्टक फील कर रहे हैं, हैंग हो गए हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे। फिलहाल इनकी हालत ऐसे डामाडोल हो गई है कि कोई डिसीजन ही नहीं ले पा रहे। टेम्परेंस है, चाहते हैं बैलेंस, चाहते हैं आपके फेवर में कुछ डिसीजन देना। दी मून, जो पास्ट में बातें हुई है, जो झगड़े हुए हैं, जो आप दोनों ने एक दूसरे को हर्ट किया है, ये इंसान उन पुरानी बातों को बहुत ज़्यादा मिस करते हैं और दुखी होते हैं, खुद को ही दुख दे रहे हैं उस पास्ट की बातों को याद कर करके कर करके। आपने एक बार बोला होगा कुछ, कुछ कड़वी बातें आपने बोली होगी एक बार, लेकिन ये इंसान उन बातों को हर रोज़ याद करता है और हर रोज़ दुखी होता रहता है। जो भी आपने गुस्से में आकर हो या कैसे भी हो, जो आपने कड़वी बातें बोली है, उन कड़वी बातों से इस इंसान के दिल पर बहुत चोट लगी है और हर रोज़ ये इंसान उन बातों को याद करते हैं। जितनी बार ये इंसान उन बातों को याद करते हैं, उतनी बार इस इंसान को लगता है कि नहीं, मैं उसकी तरफ नहीं जाऊंगा या मैं उसकी तरफ नहीं जाऊंगी, उसने मुझे बहुत हर्ट किया है, उसने मुझे ऐसा बोला, उसने मुझे वैसा बोला। ये इंसान उन बातों को कंटिन्यूली सोच रहा है और इस वजह से इंसान स्टक है। लेकिन फिर भी यहाँ पर फुल है, यहाँ पर जजमेंट है। ज़्यादा दिन तक ये इंसान आपसे दूर नहीं रह पाएगा क्योंकि इस इंसान को तो इतना ज़्यादा एडिक्शन हो गया है आपके लिए, तो ज़्यादा दिन ये इंसान आपसे दूर नहीं रह सकता। और ऊपर से द एम्परर है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा ईगोस्टिक पर्सनालिटी है, अपनी ही चलाते हैं। इस इंसान को लगता है कि मुझसे ज़्यादा ग्रेट तो कोई हो ही नहीं सकता। अगर आपने कुछ थोड़ा सा भी बोल दिया तो इस इंसान को बहुत बड़ी बात लगती है, लेकिन इस इंसान ने अगर आपको कुछ हर्ट कर दिया तो वो बात इस इंसान को छोटी सी लगती है। तो ऐसा है इस इंसान का कि ये इंसान बस खुद को ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता रहा इस रिलेशन में।
लेकिन आपकी ब्यूटी का घायल है। आज भी आपकी ब्यूटी बहुत मिस करता है, रह नहीं पाता है, हर रोज़ जागता रहता है। आपकी यादों में इस इंसान की कई रातें ख़राब हो चुकी है। ये इंसान बहुत सोचते हैं और मिस करते हैं और इमेजिन भी करते हैं आपको कि आप इनके साथ हो। ये इंसान ऐसा है कि जल्दी हर्ट होने वाला है। इतनी सी भी बात बोल दो आप, ये इंसान हर्ट हो जाएगा या इसका ईगो हर्ट हो जाएगा। तो ये बड़ी दिक्कत है यहाँ पर कि आप कुछ भी बोल देते हो तो इस इंसान को तो दुखी होना है। ऐसा नहीं कि आप कुछ बोल दो तो ये इंसान हंसी मजाक में लेंगे, ऐसा नहीं है। आप कुछ भी बोल दो तो इंसान बहुत सीरियस लेने वाले हैं। आपको सोच समझ कर इस इंसान के साथ बात करनी चाहिए। ये इंसान जल्दी हर्ट हो जाते हैं। और इस रिलेशन में कुछ फ्रेशनेस नहीं है, कुछ नयापन नहीं है, वही वही सा घिसा पिटा सब कुछ चल रहा है, वही झगड़े चल रहे हैं, वही बातों में कंटिन्यू उन्हीं बातों पर आप दोनों भी झगड़े कर रहे हो। कुछ नयापन चाहिए। यहाँ पर ज़रूरत है आप दोनों को मिलने की, एक दूसरे को समझने की, कहीं डेट पर जाने की ज़रूरत है। कुछ नयापन इस रिलेशन में लाने की ज़रूरत है जो नहीं आ रहा है। आपको कोशिश करनी चाहिए कि कुछ नयापन आप इस रिलेशन में ला सको, नहीं तो सब कुछ बोरिंग सा हो गया इस इंसान के लिए। ये इंसान जल्दी हर्ट हो जाता है, ये इंसान जल्दी बोर हो जाता है। ये बहुत क्या बोलते हैं उसे, चंचल, एक चीज़ पर इंसान ठहरता नहीं है, बहुत जल्द बोर हो जाता है। तो इस इंसान को आपको बार बार कुछ नयापन देने की ज़रूरत है, कुछ नई बातें करने की ज़रूरत है, ताकि ये इंसान बोर ना हो जाए। इस इंसान का स्वभाव ही ऐसा है। ओके, मुझे लगता है कि आपको कोशिश करनी चाहिए इस इंसान को हैप्पी रखने की। ये इंसान सेटिस्फाइड फील नहीं करते हैं आपके साथ, ऐसा मुझे यहाँ पर वाइब्स आ रहे हैं। तो आपको ज़रूरत है थोड़ा इस इंसान का ख्याल रखने की, इस इंसान को कुछ नयापन देने की। ओके, इसमें आप एक कर सकते हो, आप अपना लुक चेंज कर सकते हो। वही अगर आप, अगर आप लड़की हैं, अगर आप हमेशा सलवार सूट पहनती हो तो आपको कुछ अलग ट्राई करना चाहिए, जीन्स वगैरह ट्राई करना चाहिए। अगर आप हमेशा जीन्स पहनते हो तो आपको सलवार सूट ट्राई करना चाहिए। कुछ अलग हो, आपका लुक चेंज हो जाए। अगर आपका लुक चेंज हो जाता है, अगर आप ऐसे फ़ोटोज़ डालते हो तो इस इंसान को बहुत कुछ नयापन लगेगा, क्योंकि इस इंसान को पसंद है ऐसा नया नया। इस इंसान को कुछ अलग होना चाहिए, वही घिसी पिटी ज़िंदगी इंसान नहीं जी सकता। तो आप ऐसा कुछ ट्राई कर सकते हो। ओके, लड़कियों के पास स्पेशली बहुत ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं अपना लुक चेंज करने के लिए। आप अपने हेयर स्टाइल चेंज कर सकते हो, आपका जो रहने का स्टाइल है वो चेंज कर सकते हो। कुछ नयापन लाओ अपने अंदर, जल्दी से जल्दी कुछ नयापन लाओ और इस इंसान को घायल कर दो। वैसे भी ये इंसान आपकी ब्यूटी पर बहुत मरते हैं। अगर आप अपना लुक चेंज कर देते हो तो फिर देखो कमाल क्या होता है। ओके, तो इस रिलेशन में ज़रूरत है कुछ नयापन लाने की।
और ये इंसान इतना भाव खाता है तो मुझे ऐसा लगता है कि आपकी तरफ से बहुत ज़्यादा कोडिपेंडेंसी हो गई थी इस इंसान के लिए। आप इस इंसान के बिना बिल्कुल रह नहीं पाते थे। ये इंसान बात करता था तो आप खुश रहते थे, ये इंसान बात नहीं करता था आप दुखी हो जाते थे। तो मुझे नहीं लगता कि आपको इस इंसान के लिए इतना कोडिपेंडेंसी रखनी चाहिए, किसी के लिए भी नहीं रखनी चाहिए। आपको दिखा देना चाहिए कि आप खुद से प्यार कर सकते हो, आप खुद के साथ खुश रह सकते हो। जब आप खुद से प्यार करोगे, जब आप खुश रहना सीख जाओगे, तो ये इंसान अपने आप कि ये क्या हो गया, इसे तो मेरी ज़रूरत ही नहीं है, तब जाके इंसान आपके पीछे आएगा। जब तक आप इस इंसान के पीछे भागोगे ना, ये इंसान उतना ही आगे भागता रहेगा। आप कब तक पीछा करते रहोगे? तो रुक जाओ, इस इंसान का पीछा नहीं करना है आपको, बस आपको खुद से प्यार करना है, खुश रहना है। ये इंसान अगर आपसे प्यार करता तो वैसे भी इस इंसान को आपके पीछे आना ही है एक दिन। तो क्यों आप इतना ज़्यादा जल्दी दिखा रहे हो, क्यों आप इस इंसान को इतनी इंपॉर्टेंस दे रहे हो खुद से ज़्यादा? खुद की इंपॉर्टेंस कभी भी नहीं खोनी चाहिए, सेल्फ रिस्पेक्ट आपको नहीं खोना है। तो खुद से प्यार करो, ये इंसान आपके पीछे आएगा ज़रूर। हाँ, लेकिन जल्दी नहीं, थोड़ा वक्त लगेगा, आपको पेशेंस रखना होगा और इस इंसान को इग्नोर करना होगा और खुद खुश रहो। देखो, जब आप इस इंसान को इग्नोर करने लगोगे तब इस इंसान की ट्यूबलाइट लगेगी कि ये क्या हो गया, ये तो मुझे इंपॉर्टेंस नहीं दे रही है, ये मुझे क्यों इग्नोर करे, कहीं इसके ज़िंदगी में कोई और तो नहीं आया, ये इतना खुश कैसे रहने लगी, क्या बात है ऐसी। इस इंसान को बहुत क्यूरियोसिटी होने लगेगी, तब जाके इंसान आपके पीछे आएगा। मुझे लगता है कि ये इंसान अपने घमंड में जीने वाला है, बहुत ईगोस्टिक पर्सन है और इसे अगर धड़ा, अगर इससे सबक सिखाना है तो आपको इस इंसान को इम्पोर्टेंस नहीं देनी है। अगर आप ऐसे ट्रिक्स अप्लाई करते हो ना तो इस इंसान को आना ही आना है आपके पीछे। जब तक आप इस इंसान के पीछे भागोगे, ये इंसान उतना ही स्पीड से आगे चला जाएगा। हम क्लैरिफाई करते हैं कुछ cards को। किस बात का डर है इस इंसान के मन में जो इस इंसान को भी पता नहीं है? द डेविल यहाँ पर क्यों है? इतने नेगेटिव थॉट्स क्यों है इस इंसान के दिमाग में? द लवर्स, द डेविल को हमने क्लैरिफाई किया और यहाँ पर आया है द लवर्स. इस इंसान का आपके प्यार के ऊपर विश्वास नहीं है। इस इंसान को डर लगता है कि आप धोखा दे सकते हो, आप इस इंसान को चीट कर सकते हो। निगेटिव थॉट्स है इस इंसान को। एक और कार्ड निकाल लेते हैं हम। द डेविल यहाँ पर क्यों है?
ओ my God, इस इंसान को डर है कि क्या आप रिजेक्ट करोगे? मे बी इस इंसान ने आपको पास्ट में रिजेक्ट किया था, तो इस इंसान को डर है कि कहीं आप ना बोल दिए तो, क्योंकि इंसान बहुत ईगोस्टिक है, आपको पता है। तो इस इंसान का जो घमंड है ना, तो जो ईगो है ना, वो हर्ट हो जाएगा। इस इंसान को डर है कहीं आप ना बोल दोगे तो। प्यार करते हैं इंसान आपसे, लेकिन रिजेक्शन का डर है। या ऐसा भी हो सकता है कि ये इस इंसान ने कुछ ऑफर किया है और आप उस बात को नहीं मान रहे थे, ऐसा भी कुछ लग रहा है मुझे। ये इंसान रिजेक्टेड फील कर रहा है और आगे चलकर भी इस इंसान को लगता है कि आप इस इंसान की बातें नहीं मानोगे, इस बात का डर है। ऐसे नेगेटिव थॉट्स इस इंसान के माइंड में भरे हैं। हम दी मून को क्लैरिफाई करते हैं। दी मून यहाँ पर क्यों है? मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान कुछ बात आपसे मनवाना चाहते थे, इस इंसान की कोई विश थी जो आपने पूरी नहीं की, तो इस बात का इस इंसान को अभी भी गुस्सा है। उस बात के लिए अभी भी इस इंसान के मन में बहुत गुस्सा है कि आपने इनकी बात क्यों नहीं मानी, आपने इस इंसान की विश कंप्लीट क्यों नहीं की। वो कोई भी बात हो सकती है। ये इंसान चाहते थे, इस इंसान ने कुछ आपको ऑफर किया था, लेकिन आपने वो बात नहीं मानी और इस इंसान का दिल टूट गया। यहाँ पर इसलिए दी मून है, इसलिए इंसान आपके ऊपर नाराज़ है। कोई बात ऐसी थी जो इंसान बिल्कुल नहीं चाहते थे, इस इंसान को ऐसी उम्मीद नहीं थी कि आप ऐसा करोगे, लेकिन आपने ऐसी कुछ बात कर दी और इसका सपना टूट गया या इस, और इस इंसान का दिल टूट गया, ये इंसान नाराज़ हो गया आपके ऊपर। मुझे लगता है कि अभी इंसान उस बात को क्लियर करेंगे, क्योंकि ये चाहते हैं कुछ बातों को क्लियर करना आपसे। लगातार इंसान आपके ऊपर नज़र रख रहे हैं और बहुत जल्द ये इंसान उस बात को क्लियर भी कर सकते हैं। इंसान आपको लेकर बहुत ज़्यादा क्यूरियस बन रहे हैं, हमेशा आपके ऊपर नज़र रख रहे हैं। अब बहुत क्यूरियासिटी है इस इंसान के मन में आपको जानने की, आपके लाइफ में क्या चल रहा है, आप क्या कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो, किसके साथ जा रहे हो, लगातार आपके ऊपर नज़र रख रहे हैं इंसान। कुछ ऐसी बात यहाँ पर है। बोला ना मैंने, आपको थोड़ा चेंज करने की ज़रूरत है अपने अंदर। ये इंसान आपकी पर्सनालिटी को बहुत प्यार करते हैं, इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, दी लवर्स है यहाँ पर। डेफिनेटली इस इंसान को अगर कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी तो ये इंसान वो समझ पाएंगे, क्लैरिटी इस इंसान को आएगी और बहुत जल्द मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान की तरफ से कुछ डिसीजन आपको मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर है जजमेंट। डिसीजन देना चाहते हैं लेकिन मे भी इंसान कुछ वक्त ले रहे हैं अपना। जजमेंट यहाँ पर क्यों है, हम जजमेंट को क्लैरिफाई करते हैं। यहाँ पर जजमेंट क्यों है? खुद ही चले गए आपकी ज़िंदगी से, खुद ही बात करना बंद कर दिया, थोड़ा वक्त तो लेंगे अब। यहाँ पर जजमेंट क्यों है?
ओके, देखो दी वर्ल्ड, ये इंसान आपको डिसीजन देना चाहते कि तुम ही मेरी ज़िंदगी हो, तुम ही मेरी दुनिया हो, तुम्हारे बिना मैं नहीं रह सकता, तुम्हारे बिना मैं बहुत सैड फील करता हूँ, मैं बहुत अकेला पड़ गया हूँ, मैं तुम्हारे साथ ही खुश रह सकता हूँ और ये हैप्पीनेस मैं चाहता हूँ, मैं इस दुख से बोर हो गया हूँ। मैंने बोला ना, ये इंसान बहुत जल्दी बोर हो जाता है, ये ये इंसान नहीं जीना चाहता ऐसा, ये इंसान ऐसे जीना चाहता है, वो भी आपके साथ। देख रहे हो दी वर्ल्ड, आप ही इस इंसान की दुनिया हो। दी वर्ल्ड यहाँ पर दो बार है, यहाँ पर भी मास्टर आया है और यहाँ पर भी दी वर्ल्ड आया है। आपके बिना इस इंसान की दुनिया अधूरी है और इस इंसान का बहुत जल्द आपको डिसीजन मिलेगा कि मैं तुम्हारे बिना बहुत दुखी हूँ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता और मैं तुम्हारे साथ ही खुश रहता हूँ और मुझे तुम्हारे साथ ही रहना है, तुम ही मेरी दुनिया हो। ओके, देखते हैं इस इंसान का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। नेक्स्ट एक्शन आपके बिना तो बहुत सैड फील करते हैं। नेक्स्ट एक्शन, आपके बिना रातों की नींद उड़ने वाली है। इंसान आपको शेयर करेंगे ये बात, आपको बताएंगे कि तुम्हारे बिना मेरा हाल ख़राब है, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। और बहुत ज़्यादा निगेटिव थॉट्स ही क्यों भरे हैं इस इंसान के दिमाग में। डेफिनेटली यहाँ पर डेफिनेटली आपको डिसीजन मिलेगा और वो डिसीजन आपके फेवर में होने वाला है। इस इंसान का नेक्स्ट एक्शन है कि आपको डिसीजन देना। यहाँ पर भी जजमेंट है और यहाँ पर भी जजमेंट है, आपके ही फेवर में वो डिसीजन होगा। बहुत जल्द ये इंसान आपको कुछ ना कुछ ऑफर करने वाले हैं। The emperor egoistic है, हाँ ये इंसान इतना ज़रूर शेयर करेंगे कि तुम्हारे बिना मेरा मन नहीं लगता, मैं तुम्हारे साथ ही रहना चाहता हूँ। ईगो में आकर थोड़ा प्यार से बात नहीं करेंगे, थोड़ा ईगो में आकर, थोड़ा घमंड में आकर, आ, हो सकता है कि आप दोनों में एज डिफरेंस हो, या हो सकता है कि इस इंसान के फैमिली वाले, इस इंसान के पिताजी, दादाजी, कोई ऐसा इंसान है जो इस रिलेशन में नहीं चाहता कि ये रिलेशन आगे बढ़े, नहीं चाहता ये रिश्ता हो, अगर आप शादी के लिए सोच रहे हो तो ऐसा भी यहाँ पर मुझे कुछ लग रहा है। लेकिन आपका पार्टनर बहुत ज़्यादा खड़ूस है, ये तो मुझे दिख रहा है। इस इंसान की मूवमेंट काफ़ी स्लो है, लेकिन डेफिनेटली इंसान आपको डिसीजन तो देने वाले हैं। इस इंसान की रातों की नींद उड़ने वाली है, परेशान होने वाले हैं आपके बिना। अब देखते हैं आपकी क्या हालत है, आप क्या फील कर रहे हो। सबसे पहला कार्ड है नाइन ऑफ पेंटाकल्स। आपको ऐसा लगता है कि इस इंसान ने खुद के बारे में नहीं सोचना चाहिए, आपको ऐसा लगता है कि इस इंसान ने मेरे बारे में भी सोचना चाहिए, मेरी feelings की भी कदर करनी चाहिए, जो ये इंसान नहीं कर रहा है। नाइट ऑफ पेंटाकल्स यहाँ पर रिवर्स आया है। आपको लगता है कि इस इंसान ने आपके बारे में सोचना चाहिए और आपको ऐसा लगता है कि इंसान सेल्फिश है, ये सिर्फ खुद के बारे में सोचता है।
सिक्स ऑफ वैंड्स रिवर्स और यहाँ पर है पेज ऑफ पेंटाकल्स। आपको डर लग रहा है कि ये इंसान की तरफ से कुछ ऑफर आएगा नहीं आएगा, आपको डर लग रहा है कि आप हार जाओगे। आपके माइंड में निगेटिव थॉट्स आ रहे हैं। आप इस प्यार को जीतना चाहते हो, लेकिन आपके माइंड में थॉट्स आते हैं कि मैं हार जाऊंगी या मैं हार जाऊंगा, मैं इस इंसान को नहीं जीत पाऊंगा, इस इंसान का दिल नहीं जीत पाऊंगा। ऐसे निगेटिव थॉट्स आपके माइंड में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। और आपको ये भी पता है कि इस इंसान में घमंड है। आप चाहते हो कि इस इंसान ने अपने घमंड से बाहर निकलना चाहिए। आप चाहते हो कि सब जादू की तरह ठीक होना चाहिए। आप इस इंसान को हद से ज़्यादा मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो और आपको ऐसा लगता है कि इंसान दिमाग से ज़्यादा सोचता है, दिल से कम सोचता है। तो इस इंसान ने दिल से भी सोचना चाहिए, इस इंसान ने अपने घमंड से बाहर निकलना चाहिए। अपने सेल्फिश, जो इंसान जो इंसान खुद के ही बारे में सोचता रहा तो आपको ऐसा लगता है कि अब इस इंसान ने आपके बारे में भी सोचना चाहिए। द मैजिशियन, आप भी मानते हो कि इंसान बहुत चालाक है। स्ट्रेंथ, मे भी आपकी स्ट्रेंथ खो दी है आपने, मे भी आप हिम्मत हार चुके हो। आज भी आप इस इंसान की बहुत केयर कर रहे हो, आपकी लगातार नज़र इस इंसान के ऊपर है, कंटिन्यू आप इस इंसान के बारे में सोचते जा रहे हो। जो भी आपकी फीलिंग है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, कंटिन्यू इस इंसान के ऊपर नज़र भी रख रहे हो आप। और आपको ऐसा लगता है कि बस अब मेरा इम्तहान लेना बंद कर दो, अब जल्दी से वापस आओ, मेरी हिम्मत टूट रही है, मैं अपनी हिम्मत हार चुकी हूँ या हार चुका हूँ, ऐसा आपको लग रहा है। कहीं ना कहीं यहाँ पर स्ट्रेंथ की कमी है आप में भी और इस इंसान में भी। बहुत ज़्यादा बर्डन हो रहा है आपको, क्या करे क्या ना करे ऐसा लग रहा है, और बहुत ज़्यादा बर्डन हो रहा है कि मैं कैसे जीऊँगी या मैं कैसे जीऊँगा इसके बिना, और ये तो इंसान मेरी बात मानने के लिए तैयार ही नहीं है। ऐसे परेशान हो रहे हो आप आजकल। हिम्मत नहीं हारनी है, सब कुछ ठीक होने वाला है। देखते हैं god की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस है। कम्युनिकेशन इज़ की। डेफिनेटली आप दोनों में बिल्कुल भी क्लैरिटी नहीं है, दोनों एक दूसरे को समझने की कोशिश नहीं करते हो और आप अपने दिल की बात जाहिर नहीं कर पाते हो, तो कम्युनिकेशन इज़ की। ये इंसान भी नहीं बोलता है अपने दिल में क्या चल रहा है, आप भी इस इंसान से बात नहीं करते, ये इंसान भी आपको नहीं बात करता है कि ये इंसान आपके लिए क्या फील करता है। तो इस कनेक्शन में कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है, जो आपके बीच में बिल्कुल भी नहीं है। चेंज योर फोकस. मैंने क्या बोला था कि आपको अपना फोकस चेंज करना चाहिए इस इंसान के ऊपर से। जो आप लगातार इस इंसान के ऊपर फोकस है आपका, देख रहे हो, लगातार इस इंसान के ऊपर फोकस है, इस फोकस को चेंज करो। देयर इज़ समथिंग बेटर. देखो एंजल की तरफ से मैसेज है कि सब कुछ ठीक होने वाला है, आप चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और इस इंसान के पीछे भागने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। भरोसा, धैर्य रखिए, धीरज रखिए, आपके पास उत्तर ना हो तब भी इंतज़ार कीजिए और भरोसा रखिए, सब कुछ ठीक होने वाला है। बस आपको भरोसा रखना है उस डिवाइन पावर पर, उस भगवान पर, आपके डेस्टिनी के ऊपर भरोसा रखो, जो भी होगा आपके लिए सही होगा। ओके, भगवान हमें वो देते हैं जो हमारे लिए सही होता है, भगवान हमें वो कभी नहीं देते जो हमें चाहिए। ओके, तो ये बात आपको हमेशा याद रखना है। एक्सर्शन, डेफिनेटली आपने बहुत नेगेटिव थॉट्स भरे पड़े हैं आपके माइंड में, बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हो, इस नेगेटिव थॉट्स को आपको बाहर निकलना ही होगा। और आप मेंटल डिस्टर्ब हो गए, आपको बहुत थकान सी महसूस हो रही है। कंट्रोल, अपने गुस्से पर कंट्रोल करो। गुस्सा आता है बहुत जल्द, अपने घर वालों के ऊपर गुस्सा कर रहे हो, किसी के भी ऊपर गुस्सा कर रहे हो, आप अपने गुस्से पर कंट्रोल करो। द ड्रीम, मैनिफेस्ट करो इस इंसान को। ये इंसान डेफिनेटली आपके लाइफ में वापस आएगा। जब आप पूरी पॉजिटिव सोच के साथ इस इंसान को मैनिफेस्ट करोगे तो डेफिनेटली आप ये काम कर पाओगे, डेफिनेटली आप इस इंसान को मैनिफेस्ट कर पाओगे। ओके, तो अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना है, नेगेटिव थॉट्स बाहर निकालना है, इस टेंशन से बाहर निकलना है। मेंटल डिस्टर्ब हो गए हो, सोच सोच के परेशान हो गए हो, तो ये ऐसा नहीं करना है, अपना फोकस चेंज करना है। यहाँ पर है फॉरगिविंग एंड लर्निंग, आपको इस इंसान को माफ़ करना है और जो कुछ भी सिचुएशन हुई है इससे कुछ ना कुछ आपको सीखना है और ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। As you release and heal the past, you experience more love in your present moment. अगर आप इस पास्ट को रिलीज़ करोगे, अगर आप इस इंसान को माफ़ कर दोगे और कुछ ना कुछ सीख कर आगे बढ़ोगे तो आपके प्रेजेंट में बहुत चेंज आने वाला है। ओके, तो यही थी आपकी गाइडेंस। अब कुछ मैसेज देख लेते हैं। I just seem to keep hurting you because of all pain. ये इंसान बोल रहे कि मैं बहुत हर्ट हूँ और इसकी वजह से बहुत चिड़चिड़ापन मेरे अंदर आया है, इस वजह से मैं तुम्हें हर्ट कर रहा हूँ। ड्रीम बिग, बहुत बड़े बड़े सपने हैं इस इंसान के आपको लेकर। I see your face every single place I go. ये पर्सन बोल रहे कि मैं जहाँ भी जाता हूँ बस तुम्हारा ही चेहरा नज़र आता है। I want to run away with you instead of running from you. ये पर्सन बोल रहे कि तुमसे दूर भागने से अच्छा है मैं तुम्हारे साथ भागना चाहता हूँ। भागने की प्लानिंग चल रही है। यू आर माई ट्रेजर. ये पर्सन बोले कि तुम ही मेरा खजाना हो। इस इंसान की दुनिया आप हो, इस इंसान का खजाना आप ही हो। बहुत बड़े बड़े सपने सजाए रखे इस इंसान ने आपके लिए। ओके, तो यही थी आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।